हेलो एवरीवन, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि आप किस प्रकार से आय प्रमाण पत्र खुद से ही ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं। इसके लिए आपको किसी भी लैपटॉप की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, ना ही डेस्कटॉप की ज़रूरत पड़ेगी। ये सारा कुछ काम आप अपने मोबाइल फ़ोन से ही घर बैठे कर सकते हैं। जब आप लोग आय प्रमाण पत्र के लिए ऑनलाइन अप्लाई करेंगे तो आपको पंद्रह रुपये की फ़ीस का पेमेंट करना पड़ेगा, जो कि आप ऑनलाइन ही कर सकते हैं और इसके लिए आपको किसी भी जन सेवा केंद्र पर जाना नहीं पड़ेगा। जब आपका आय प्रमाण पत्र बनके रेडी हो जाएगा, इसके बाद आप लोग ऑनलाइन ही इसे लगभग सात से पंद्रह दिनों के अंदर डाउनलोड कर सकते हैं, क्योंकि इसमें सात से पंद्रह दिनों का टाइम लग जाता है आय प्रमाण पत्र बनने में। चलिए दोस्तों, अब हम बात कर लेते हैं कि आय प्रमाण पत्र बनवाने के लिए आपके पास कौन-कौन से दस्तावेज होने चाहिए। तो सबसे पहले तो आपके पास आधार कार्ड होना चाहिए, जिसका आप लोगों को फ्रंट और बैक का एक फ़ोटो खींच लेना है। इसके बाद आपके पास एक पासपोर्ट साइज का फ़ोटो होना चाहिए और इसके बाद आपके पास एक स्वप्रमाणित घोषणा पत्र होना चाहिए और स्वप्रमाणित घोषणा पत्र का लिंक मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, आप वहां से डाउनलोड करके उस पर हस्ताक्षर वगैरह करके और उस फॉर्म को फिल करके अपलोड कर सकते हैं। तो ये तीन डॉक्यूमेंट्स होने चाहिए। इसके बाद आप लोग आय प्रमाण पत्र के लिए ऑनलाइन ही अप्लाई कर सकते हैं। चलिए दोस्तों, अब मैं आगे का प्रोसेस अपने मोबाइल की स्क्रीन पर दिखा देता हूं कि किस तरह से आपको उस फॉर्म को फिल करना है और क्या-क्या उसमें फिल करना है और किस तरह से आपको पेमेंट करनी है। तो चलिए शुरू करते हैं। वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको एक लिंक मिलेगा, जैसे ही क्लिक करेंगे तो आप इस वेबसाइट पर आ जाएंगे। इसके बाद यहाँ पर आपको एक ऑप्शन दिखाई दे रहा है सिटीजन लॉगिन, तो इसी वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक करना है। इसके बाद अगर आप लोग मोबाइल फ़ोन में ये सारा कुछ प्रोसेस कर रहे हैं तो अपने मोबाइल फ़ोन को डेस्कटॉप साइड में ओपन कर लेना है। इसके बाद यहाँ पर आपको एक ऑप्शन दिखाई दे रहा है यूज़र नेम और पासवर्ड। सबसे पहले यहाँ पर यूज़र नेम डालना है, इसके बाद पासवर्ड। अगर आपको यूज़र नेम नहीं पता है कि किस प्रकार से डालना है या फिर आपका यूज़र नेम अभी तक बना हुआ नहीं है, तो इसके लिए मैं ऑलरेडी एक वीडियो बना चुका हूं जिसमें कि मैंने आपको बताया है कि आप किस तरह से ई डिस्ट्रिक्ट का आईडी पासवर्ड बिल्कुल फ्री में ले सकते हैं। तो सबसे पहले आप लोग उस वीडियो को देख सकते हैं और उसके बाद आपको एक यूज़र नेम और पासवर्ड क्रिएट कर लेना है। उसी यूज़र नेम को यहाँ पर आप टाइप करना है। यूज़र नेम, पासवर्ड और कैप्चा फिल करने के बाद सबमिट वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक कर देना है। जैसे ही सबमिट करेंगे इसके बाद इसका डैशबोर्ड कुछ इस तरह से आपके सामने आ जाएगा। इसकी जितनी भी सर्विसेज हैं वो सभी आप यहाँ पर देख सकते हो। तो हमें यहाँ पर बनाना है आय प्रमाण पत्र। तो यहाँ पर देख सकते हो एक ऑप्शन दिखाई दे रहा है आय प्रमाण पत्र, तो इसी वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक कर देना है। इसके बाद आपके सामने यहाँ पर आय प्रमाण पत्र बनाने हैं तो पूरा फॉर्म आ जाएगा। सबसे पहले यहाँ पर ये आपको सिलेक्ट करना है कि आप गाँव में रहते हैं या फिर नगर में रहते हैं। इसके बाद यहाँ पर प्रार्थी का नाम हिंदी में फिल कर देना है। इसके बाद यहाँ पर आपको प्रार्थी का नाम इंग्लिश में फिल करना है, यानी कि आप जिसका भी आय प्रमाण पत्र बना रहे हैं।
इसके बाद यहाँ पर पिता या फिर पति का नाम फिल करना है। इसके बाद यहाँ पर आपको सिलेक्ट कर लेना है पिता या फिर पति। आप जो भी यहाँ पर सिलेक्ट करेंगे उसका नाम यहाँ पर इस वाले बॉक्स में फिल कर देना है। इसके बाद यहाँ पर आपको माता का नाम फिल करना है। कुछ नीचे की साइड में आएंगे, यहाँ पर आपको अपना वर्तमान पता फिल करना है। सबसे पहले आपको मकान नंबर फिल करना है। अगर आपको यहाँ पर मकान नंबर अपना नहीं पता है तो आप कुछ भी मकान नंबर डाल सकते हैं, चल जाएगा। इसके बाद यहाँ पर मोहल्ला और पोस्ट, इसमें आप अपने गांव का नाम डाल सकते हैं। इसके बाद यहाँ पर आपका जो ज़िला है वो पहले से ही सिलेक्ट रहेगा, यानी कि जब आप इसका user ID क्रिएट करेंगे तो वहाँ पर जो भी ज़िला सिलेक्ट करेंगे वही ज़िला यहाँ पर आ जाएगा। इसके बाद यहाँ से आपको अपनी तहसील सिलेक्ट कर लेनी है। जैसे ही क्लिक करेंगे यहाँ पर आपके ज़िला के अंतर्गत जितनी भी तहसील होंगी वो सभी तहसील आ जाएंगी। तहसील सिलेक्ट करने के बाद आपको अपने गांव का नाम सिलेक्ट करना है। आपकी तहसील के अंतर्गत जितने भी गांव होंगे वो सभी गांव यहाँ पर आ जाएंगे। इसके बाद यहाँ पर अपना एक मोबाइल नंबर फिल कर देना है। इसके बाद यहाँ पर आवेदक का परमानेंट एड्रेस और करेंट एड्रेस सेम है तो आपको यहाँ पर टिक लगा देना है। अगर सेम नहीं है तो यहाँ पर आपको स्थायी पता फिल कर देना है। अब यहाँ पर पूछा जा रहा है व्यवसाय की आप काम क्या करते हैं, तो यहाँ पर आप एक से अधिक काम अगर करते हैं तो वो भी टाइप कर सकते हैं। जैसे कि मान लेते हैं यहाँ पर कोई सिलाई का काम करता है तो इस तरह से आपको लिख देना है सिलाई। इसके बाद कामा लगाएंगे। इसके बाद और कुछ काम करते हैं तो आपको उसी तरह से यहाँ पर काम लिख देने हैं जितने भी आप काम करते हों। अब यहाँ पर पूछा जा रहा है परिवार का विवरण। आपके परिवार में जितने सदस्य हैं उन सदस्यों को यहाँ पर टाइप कर देना है। जैसे कि मान लेते हैं आपके परिवार में पाँच सदस्य हैं तो यहाँ पर पाँच टाइप करेंगे। इसके बाद यहाँ पर पांचों सदस्यों का आपको विवरण देना पड़ेगा। सबसे पहले यहाँ पर परिवार के सदस्य का नाम, यहाँ पर व्यवसाय यानी कि इस व्यवसाय से वार्षिक आय कितनी हो रही है, इसी तरह से पांचों परिवार के सदस्यों के नाम टाइप करेंगे। इसके बाद यहाँ पर कुछ नीचे की साइड में आ जाना है। यहाँ पर अपनी आय का और कुछ विवरण देना है। आय निर्धारण हेतु आवेदक की श्रेणियाँ, इसमें मजदूर, खेतिहार मजदूर से आपकी कितनी आय आ रही है, इसके बाद कृषि विभाग के विवरण से कितनी आय आ रही है, पेंशन के रूप में कितनी आय आ रही है, तो जितनी भी आपकी आय जहाँ जहाँ से भी आती हो वो यहाँ पर आपको टाइप कर देना है। इसके बाद यहाँ पर परिवार की कुल वार्षिक आय यानी कि जितने भी परिवार में सदस्य हैं तो सभी लोगों की टोटल मिला करके जितनी भी आय बनती है वो इस वाले बॉक्स में फिल कर देना है। अब यहाँ पर आपसे पूछा जा रहा है कि क्या इससे पहले आपको कोई आय प्रमाण पत्र जारी हुआ है या फिर नहीं। तो अगर आपके पास आय प्रमाण पत्र है पहले वाला तो आपको यहाँ पर हाँ कर देना है, अदरवाइज़ आपको नहीं ही सिलेक्ट रहने देना है, क्योंकि अगर आप यहाँ पर हाँ करेंगे तो आपको आय प्रमाण पत्र का नंबर भी यहाँ पर फिल करना पड़ेगा। इसके बाद यहाँ पर आवेदन शुल्क का भुगतान कर दिया है या फिर नहीं, तो आपको हाँ या नहीं सिलेक्ट कर लेना है, ये आपको बाद में भुगतान करना पड़ेगा। इसके बाद यहाँ पर अपना आधार नंबर फिल कर देना है।
नीचे की साइड में आएंगे, एक ऑप्शन दिखाई दे रहा है प्रमाण पत्र बनवाने का कारण, यानी कि आप ये प्रमाण पत्र क्यों बनवा रहे हैं, तो यहाँ पर क्लिक करेंगे। इसके बाद तीन ऑप्शन हैं यहाँ पर। सबसे पहले शिक्षण संस्थान में प्रवेश हेतु, आप अगर किसी भी कॉलेज में एडमिशन लेने के लिए ये बनवा रहे हैं तो आपको इस वाले ऑप्शन को सिलेक्ट करना है। अगर आप छात्रवृत्ति के लिए इस फॉर्म को फिल कर रहे हैं तो आपको दूसरे वाले ऑप्शन को सिलेक्ट करना है। अगर आप किसी अन्य कारण के लिए बनवा रहे हैं तो आपको अन्य वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। इसके बाद यहाँ पर अटैच टाइटल, यानी कि आपको दस्तावेज को अपलोड करना पड़ेगा। तो कौन-कौन से दस्तावेज अपलोड करने हैं यहाँ पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर देखिए अभी चार दस्तावेज आ रहे हैं, जिसमें कि एक आपका पासपोर्ट साइज का फ़ोटो, स्व प्रमाणित घोषणा पत्र, राशन कार्ड की छाया प्रति और वेतन पर्ची। तो इसमें आपको तीन डॉक्यूमेंट्स को अपलोड करना है। अगर आपके पास राशन कार्ड की छाया प्रति यानी कि राशन कार्ड है तो उसकी फ़ोटो कॉपी अपलोड कर सकते हैं, वेतन पर्ची है तो वो भी अपलोड कर सकते हैं। तो सबसे पहले आपको यहाँ पर अपना एक फ़ोटो अपलोड करना है। इसके बाद यहाँ पर स्वप्रमाणित घोषणा पत्र अपलोड करना है, जिसका लिंक मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। और इसके बाद अन्य वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर आधार कार्ड टाइप कर देना है और इसके बाद आपको यहाँ पर आधार कार्ड भी अपलोड करना है। तो इन तीनों डॉक्यूमेंट्स को अपलोड करना है। अपलोड करने के लिए चूज़ फाइल वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। इसके बाद आपको फाइल्स वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। आपके दस्तावेज जहां कहीं पर भी रखे हों आपको अपलोड कर देने हैं। यहाँ पर जो डॉक्यूमेंट का साइज है वो J P G, J P E G या फिर पी एन जी में होना चाहिए और इसका अधिकतम साइज 50 के बी होना चाहिए, 50 के बी से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। और डॉक्यूमेंट का साइज किस तरह से कम किया जाता है उस पर मैं एक ऑलरेडी वीडियो बना चुका हूँ। उस वीडियो का लिंक भी मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगा, क्योंकि जब आप डॉक्यूमेंट का फ़ोटो खींचते हैं तो उसका साइज़ काफ़ी ज़्यादा होता है और उस साइज़ को हमें कम करना होता है, तभी हम यहाँ पर अपलोड कर पाएंगे, नहीं तो हमारा डॉक्यूमेंट यहाँ पर अपलोड नहीं होगा। सभी इन्फॉर्मेशन को फिल करने के बाद दर्ज करें वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक कर देना है। जैसे ही दर्ज करें वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे, इसके बाद आपके सामने कुछ इस तरह से इंटरफेस आ जाएगा। यहाँ पर आपका फ़ोटो आ जाएगा जो भी आपने अपलोड किया है। इसके बाद यहाँ पर आपको एक आवेदन संख्या मिल जाएगी और इस आवेदन संख्या को आपको कहीं पर नोट करके रख लेना है। इसके बाद आपके एप्लीकेशन की जो भी डिटेल होगी वो सभी कुछ डिटेल यहाँ पर आ जाएगी। अभी आपको ये डिटेल शो नहीं हो रही होगी क्योंकि मैंने यहाँ पर कुछ सिक्योरिटी रीजन की वजह से इसे ब्लर कर रखा है। इसके बाद आप लोग यहाँ पर कुछ नीचे की साइड में आएंगे तो आप लोगों को एक ऑप्शन दिखाई दे जाएगा प्रिंट का, तो आप चाहें तो इसे प्रिंट भी कर सकते हैं। इसके बाद आपको यहाँ से इस विंडो को क्लोज कर देना है। अब आपको जो भी आवेदन संख्या मिली है उसी आवेदन संख्या के माध्यम से यहाँ पर पंद्रह रुपये का पेमेंट करना पड़ेगा। इसके लिए आपको सेवा शुल्क भुगतान वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ पर एप्लीकेशन नंबर को फिल कर देना है, जो भी अभी आपको एप्लीकेशन नंबर मिला था। एप्लीकेशन नंबर डालने के बाद सबमिट वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक कर देना है।
जैसे ही क्लिक करेंगे इस प्रकार से यहाँ पर अमाउंट लिख के आ जाएगा। यहाँ पर आपको प्रोसीड विद पेमेंट वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक करना है। इसके बाद आपके सामने कुछ इस तरह से इंटरफेस आ जाएगा। यहाँ पर आपको अपने डेबिट कार्ड नंबर को फिल कर देना है। इसके बाद यहाँ पर एक्सपायरी डेट फिल करनी है। यहाँ पर आपके डेबिट कार्ड के जो बैक साइड में सीवीवी नंबर होता है उसे टाइप करना है। यहाँ पर आपको कार्ड होल्डर का नेम टाइप करना है और इसके बाद मेक पेमेंट वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। जैसे ही आप यहाँ पर क्लिक करेंगे तो आपको पंद्रह रुपये का पेमेंट करना पड़ेगा। आपके मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी सेंड किया जाएगा। ओटीपी फिल करने के बाद आपका पेमेंट यहाँ से सक्सेसफुल हो जाएगा। जैसे ही आपका पेमेंट सक्सेसफुल हो जाए उसके बाद आपको रसीद की प्रतिलिपि वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक कर देना है। इसके बाद यहाँ पर आपको अपनी आवेदन संख्या फिल करनी है और सुरक्षित वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक करना है। जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो आपकी जो भी आपने पेमेंट किया है उसकी स्लिप जनरेट हो जाएगी और उसे आप लोगों को डाउनलोड करके रख लेना है। इसके बाद आपको यहाँ पर एक ऑप्शन दिखाई दे रहा है कुल लंबित आवेदन, तो इसी वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक करना है। जैसे ही क्लिक करेंगे तो आपने जितने भी डॉक्यूमेंट्स के लिए अप्लाई किया था वो सभी डॉक्यूमेंट्स के नाम और उनके एप्लीकेशन नंबर आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएंगे और यहाँ पर लिख के आ जाएगा। अगर आपने पेमेंट कर दी होगी तो यहाँ पर लिख के आ जाएगा कि आपके डॉक्यूमेंट को फॉरवर्ड कर दिया गया है और जब तक आप पेमेंट नहीं करेंगे तब तक यहाँ पर लिखा हुआ रहेगा applied but payment not done. कई बार ऐसा भी होता है आप लोग पेमेंट कर देते हैं उसके बाद भी यहाँ पर applied but payment not done लिख के आता है। तो इसके लिए आपको क्या करना है, आपने जो भी पेमेंट किया है उसके स्लिप को डाउनलोड कर लेना है, तो ये प्रॉब्लम आपकी सॉल्व हो जाएगी। चलिए दोस्तों, अब हम बात कर लेते हैं कि आपका दस्तावेज जब बन के तैयार हो जाएगा तो आप उसे किस तरह से डाउनलोड कर सकते हैं। तो यहाँ पर आपको एक ऑप्शन दिखाई दे रहा है निस्तारित आवेदन। तो जैसे ही आपका ये डॉक्यूमेंट्स जो है वो कंप्लीट बन जाएगा और उधर से भेज दिया जाएगा तो यहाँ पर आपका आ जाएगा। अभी यहाँ पर जीरो जीरो दिखा रहा है क्योंकि अभी कोई भी डॉक्यूमेंट्स यहाँ पर बन के तैयार नहीं हुआ है। और जैसे ही डॉक्यूमेंट यहाँ पर बन के रेडी हो जाएगा इसके बाद यहाँ पर उसका नंबर शो होने लगेगा कि इतने डॉक्यूमेंट्स आपके बन चुके हैं। आप यहाँ पर जैसे ही क्लिक करेंगे तो वो डॉक्यूमेंट आ जाएगा। उस डॉक्यूमेंट पे आप जैसे ही क्लिक करेंगे तो उसे आप डाउनलोड कर सकते हैं। नीचे के साइड में आपको डाउनलोड करने का ऑप्शन भी देखने को मिल जाएगा। और दोस्तों, आप लोग जो भी ऑनलाइन आय प्रमाण पत्र या फिर जाति निवास प्रमाण पत्र यहाँ से बनाएंगे उस पर डिजिटली हस्ताक्षर रहते हैं। उस डॉक्यूमेंट पर मोहर लगवाने की कोई भी आवश्यकता नहीं पड़ती है, क्योंकि आप लोग जब इस डॉक्यूमेंट को डाउनलोड करेंगे तो नीचे की साइड में साफ-साफ लिखा हुआ आपको दिख जाएगा कि ये डॉक्यूमेंट डिजिटली इस पर हस्ताक्षर किए गए हैं। सो इस तरह से आप लोग घर बैठे ही आय प्रमाण पत्र के लिए मात्र पंद्रह रुपये में ऑनलाइन ही अप्लाई कर सकते हैं। तो उम्मीद करता हूं आपको कंप्लीट इन्फॉर्मेशन समझ में आ चुकी होगी, बट इसके अलावा कोई भी अगर इन्फॉर्मेशन समझ में नहीं आई तो कमेंट कर सकते हैं। और अप्लाई करने के बाद आपको यहाँ पर सात से पंद्रह दिनों तक का वेट कर लेना है और उसके बाद आपका जो डॉक्यूमेंट है वो यहीं पर आपको शो होने लगेगा और यहीं से आपको उस डॉक्यूमेंट को डाउनलोड कर लेना है।